हम जब भी गैर वसूली होते देखते हैं तो केवल पुलिस को गालियां देते हैं, लेकिन इस पूरे प्रकरण से पता चलता है कि पुलिस तो केवल मोहरा भर है, ये सारा पैसा तो ऊपर तक जाता है। 100 करोड़ हर महीने लाने की जिम्मेदारी भले अनिल देशमुख ने दी हो, लेकिन इसके पीछे सपोर्ट सारी पार्टी का रहा, इंक्लूडिंग कांग्रेस। सत्ता का इस तरह से दुरुपयोग आपने केवल फिल्मों में देखा होगा या सुना होगा, लेकिन अगर परमबीर सिंह की सारी बातें सच्ची हैं तो ये सब कुछ अब आप रियल लाइफ में भी देख पाओगे। परमबीर सिंह की लिखी ये लाइन पूरे महाराष्ट्र गवर्नमेंट को घेरे में ले लेती है, यानी 100 करोड़ हर महीने लाने की जिम्मेदारी। पूरी चिट्ठी ये बात साबित करती है कि ये 100 करोड़ का कलेक्शन कई नेताओं के बीच बंटना था। भ्रष्टाचार का इससे अच्छा एग्जाम्पल शायद कभी देखने को मिले। तो मामला शुरू हुआ Antilia Case से, जहां अंबानी के घर से कुछ दूरी पर एक्सप्लोसिव से भरी स्कॉर्पियो गाड़ी पाई जाती है और कुछ एक दिनों के सस्पेंस के बाद मामला खुलता है। मुंबई पुलिस के ऑफिसर सचिन वजे को इस पूरे षड्यंत्र के लिए गिरफ्तार किया जाता है। पहली नजर में लगा अब जाकर मामला खत्म हुआ, लेकिन ऐसा था नहीं। मामला तो यहां से अब शुरू हुआ था। सचिन वजे की गिरफ्तारी और मुंबई पुलिस कमिश्नर परमबीर सिंह का ट्रांसफर, पूरे खेल में बहुत सारे ट्विस्ट्स, उतार चढ़ाव आने शुरू हो गए। और फिर अचानक से शनिवार को परमबीर सिंह द्वारा महाराष्ट्र के सीएम Uddhav Thackrey को एक पत्र लिखा जाता है और इस पत्र में लिखी बातें महाराष्ट्र सरकार की पोल खोलकर रख देती है, उनके दामन पर एक और दाग लगाती है। सुशांत सिंह राजपूत मर्डर के बाद से ही बॉलीवुड ड्रग्स और मुंबई पुलिस का एक दूसरे से कनेक्शन जुड़ा दिखने लगा था। इसके कुछ ही दिन बाद परमबीर वर्सेस Arnab Goswami के बीच आरोप प्रत्यारोप का सिलसिला शुरू हो गया और हम सभी ने देखा सुशांत सिंह को लेकर अर्नब द्वारा उठाई गई आवाज को दबाने के लिए महाराष्ट्र सरकार से लेकर वहां के प्रशासन ने Arnab Goswami को किस प्रकार से प्रताड़ित किया। कभी उनकी गाड़ी पर हमले करवाए तो कभी उन्हें फर्जी केसेस में फंसाया। लेकिन किसी ने सही कहा है कि भगवान के घर देर है अंधेर नहीं। अब हम आपको बताते हैं former Mumbai police commissioner Parambir Singh ने इस खत में महाराष्ट्र सीएम को क्या-क्या लिखा। चिट्ठी की शुरुआत कुछ पॉइंट्स में उन्होंने अपनी पुलिस की जिम्मेदारी आदि के बारे में बताते हुए अपनी 32 साल के कार्यकाल का जिक्र किया और उसके बाद बताया कि उन्हें किन कारणों से कमिश्नर के पद से हटाकर दूसरी जगह तबादला किया गया। उन्होंने अंबानी के केस के बारे में जिक्र किया और फिर बताया कि कैसे Home minister Anil Deshmukh ने उन पर आरोप लगाया कि Antilia Case में उनके डिपार्टमेंट से इतनी गलतियां हुई हैं जो माफी के लायक नहीं है। पॉइंट नंबर 6 में उन्होंने सीएम को बताया कि Antilia Case के सिलसिले में उन्हें ब्रीफिंग सेशन के लिए वर्षा में बुलाया गया, यानी सीएम के घर पे। यहां पर मैंने होम मिनिस्टर के कई कारनामों की ओर इशारा किया और यही चीज मैंने महाराष्ट्र के कांग्रेस प्रेसिडेंट शरद यादव को भी बताया।
यहां एक चीज समझने वाली है कि अगर Uddhav Thackrey को परमबीर सिंह ने होम मिनिस्टर के बारे में बताया था तो उन्होंने कांग्रेस लीडर को भी इस बारे में सारी सच्चाई बताई थी, और यदि फिर भी होम मिनिस्टर के खिलाफ एक्शन नहीं लिया गया तो इसकी जिम्मेदारी उद्धव एंड पार्टी के अलावा कांग्रेस पर भी जाती है। इसका मतलब जो 100 करोड़ हर महीने लाने की जिम्मेदारी Home minister Anil Deshmukh ने सचिन वजे को दी थी, उसमें कुछ हिस्सा Congress Party के खाते में भी जरूर जाता होगा। खैर, इसी के आगे उन्होंने कहा, मैंने जब ये सारी बातें मिनिस्टर को बताई, कौन सी बातें? वही 100 करोड़ हर महीने लाने वाली बात। आगे उन्होंने लिखा कि जब मैंने ये सारी बातें आपको बताई तो मैंने नोटिस किया कि इस बारे में कई सारे नेताओं को पहले से ही पता था। अब आप समझिए सारी कहानी को। परमबीर सिंह की लिखी ये लाइन पूरे महाराष्ट्र गवर्नमेंट को घेरे में ले लेती है, यानी 100 करोड़ हर महीने लाने की जिम्मेदारी। 100 करोड़ हर महीने लाने की जिम्मेदारी भले अनिल देशमुख ने दी हो, लेकिन इसके पीछे सपोर्ट सारी पार्टी का रहा, इंक्लूडिंग कांग्रेस। हम जब भी गैर वसूली होते देखते हैं तो केवल पुलिस को गालियां देते हैं, लेकिन इस पूरे प्रकरण से पता चलता है कि पुलिस तो केवल मोहरा भर है, ये सारा पैसा तो ऊपर तक जाता है। अब आता है चिट्ठी का क्लाइमैक्स, जहां एक फिल्म की तरह पूरी कहानी परमबीर सिंह ने सीएम को लिखी है। उन्होंने लिखा है कि सचिन वजे, जो कि क्राइम ब्रांच यूनिट के हेड हैं, उन्हें Home minister Anil Deshmukh पिछले कुछ महीनों से लगातार अपने घर ध्यानेश्वर में बुला रहे थे। जब सचिन वजे वहां उनसे मिलते तो उस वक्त उनके साथ उनके एक दो कार्यकर्ता ही रहते थे, इंक्लूडिंग उनके PA mister Palande. Home minister Sachin Vaze को हर महीने 100 करोड़ रुपए लाने का टारगेट देते थे। होम मिनिस्टर ने सचिन वजे से कहा कि मुंबई में 1750 बार्स और रेस्टोरेंट्स हैं, अगर 2 या 3 लाख रुपए हर जगह से वसूली की जाए तो 40 से 50 करोड़ रुपए हम मंथली अचीव कर लेंगे और बाकी के कलेक्शंस दूसरे सोर्सेस से कर सकते हैं। अपने अगले पॉइंट यानी नंबर 8 में उन्होंने लिखा है कि उसी दिन सचिन वजे मेरे ऑफिस में आए और ये सारी बातें मुझे बताई। मैं शॉक्ड था और सोचने लगा कि इस सिचुएशन से कैसे डील किया जाए। नौवें पॉइंट में वो लिखते हैं कि कुछ दिन बाद होम मिनिस्टर ने सचिन वजे को फिर से अपने निवास स्थान पर बुलाया और मुंबई में स्थित हुक्का पार्लर्स पर डिस्कस किया। इस मीटिंग में भी कुछ दूसरे ऑफिसर्स के अलावा होम मिनिस्टर के पीए मिस्टर पलांडे भी शामिल थे। इसके 2 दिन बाद एसीपी पाटिल और डीसीपी भुजबल को होम मिनिस्टर के रेजिडेंस में बुलाया गया। दोनों को होम मिनिस्टर के कैबिन के बाहर बिठाया गया। कुछ देर बाद उनके पीए बाहर आए और एसीपी पाटिल और डीसीपी भुजबल को बताया कि होम मिनिस्टर ने हर महीने 40 से 50 करोड़ के टारगेट रखा है, जो कि 1750 बार रेस्टोरेंट्स और दूसरे सोर्सेस से जुटाए जा सकते हैं। मुझे उसी दिन एसीपी पाटिल द्वारा होम मिनिस्टर के इस डिमांड के बारे में बताया गया।
चार मार्च को हुए इस मीटिंग में की गई बातों को याद रख सकूं, इसके लिए मैंने एसीपी पाटिल और डीसीपी भुजबल के साथ हुए व्हाट्सएप चैट को नीचे मेंशन किया है, जिसमें मैंने एसीपी पाटिल को मैसेज किया और मामले की जानकारी ली और श्री पाटिल ने रिकन्फर्म किया उस सारी बातचीत को। उन टेक्स्ट मैसेज को भी इस चिट्ठी में मेंशन किया गया है, जिसमें परमबीर सिंह ने पाटिल से पूछा है कि पाटिल, जब तुम होम मिनिस्टर और उनके पीए से मिले तो उन्होंने कितने बार्स, रेस्टोरेंट और बाकी सोर्सेस की बात की थी और कुल कितने रुपए वो एक्सपेक्ट कर रहे थे इन सबसे। तो दोस्तों, ये थी सारी कहानी उस चिट्ठी की जो शायद आने वाले समय में बहुत से नेताओं के चेहरे से शराफत का नकाब उतार देगी। हालांकि एक कोइंसिडेंस भी देखने को मिला कि परमबीर सिंह के इस चिट्ठी को जारी करने के कुछ ही मिनट बाद आदित्य ठाकरे ने ट्वीट कर खुद को क्वारंटीन करने की बात कही। अब दोनों का क्या कनेक्शन है ये तो बाद में पता चलेगा। फिलहाल ये चिट्ठी नहीं, बॉम्ब है जो शिवसेना ही नहीं कांग्रेस को भी अपने लपेटे में लेने वाली है। ये पूरी चिट्ठी ये बात साबित करती है कि ये 100 करोड़ का कलेक्शन कई नेताओं के बीच बंटना था। भ्रष्टाचार का इससे अच्छा एग्जाम्पल शायद कभी देखने को मिले। एक रेस्टोरेंट ओनर या कोई भी कारोबारी अपने खून पसीने और मेहनत से पैसे कमाता है और ऐसे में हफ्ते के नाम पर या किसी और कारणवश 2 से 3 लाख रुपए अगर उसे बेवजह देने पड़ जाएं तो उसके दिल पर क्या बीतती होगी, ये शायद 100 करोड़ का कलेक्शन करने वाले होम मिनिस्टर नहीं समझ पाते होंगे। सत्ता का इस तरह से दुरुपयोग आपने केवल फिल्मों में देखा होगा या सुना होगा, लेकिन अगर परमबीर सिंह की सारी बातें सच्ची है तो ये सब कुछ अब आप रियल लाइफ में भी देख पाओगे। खुद को खुद से ही बेस्ट सीएम का तमगा देने वाले Uddhav Thackrey लगभग हर जगह फेल होते नजर आए हैं। वो चाहे सुशांत सिंह का मामला हो, ड्रग्स का मामला हो, अर्नब वाला हो या फिर अब भ्रष्टाचार और इस काली कमाई की बात हो। फिलहाल जो खबरें सामने आई हैं उसके मुताबिक Home minister Anil Deshmukh ने अपने ऊपर लगाए सारे आरोपों को गलत बताया है, जो कि हर मिनिस्टर बताता भी है। लेकिन एंड ऑफ द डे गुनहगार या बेगुनाही का फैसला तो सबूतों के आधार पर ही होता है और फिलहाल परमबीर सिंह पूरे सबूतों के साथ सामने आए हैं, तो निश्चित तौर पर बहुत कुछ खुलासा हो सकता है। जय हिंद, वंदे मातरम।